नमस्कार मित्रों, स्वागत याब शभी का हमारे यूट्यूब चैनल में ब्रिस्चिक्राशी वालों, हे भगवान यह कैसा धर्म शंकड है अब सब कुछ आपकी हाथ में है प्रभू आने वाले अगले तिन दिन हो जाए साउधान काल के गाल में बुरी तरहशे फ़स चुके हो अब सब कुछ भगवान के हाथ पर सोड़ दो और देखो आने वाले अगले तिन दिन आपके शाथ क्या-क्या खिलवार होने वाले है आज की हाथ पूरी वीडियो ग्रह नक्षत्रों के चाल के आधार पर नर्मान हुआ है अंत्रिक्स के व्यापक ग्रह पूरी तरहशे बदल चुके हैं और अगले तीन दिन तक काफी प्रभाव शिल रहेंगे अंत्रिक्स के व्यापक ग्रहफ आने वाले अगले तीन दिन क्या-क्या अशर दिखाने वाले हैं आपके जीवन पर आपके स्वास्थे पर आपके व्यापार व्यवशाई पर तो बहीं आपके लव लाइफ पर कौन से शुब एवं कौन कौन से अशुब प्रभाव डालने वाले हैं। उसके लिए क्या-क्या शावधानी आपको बरतना साहिए किन बातों का विशेश ध्यान में रखकर आगे बढ़ना है और इस काल के गाल से कैशे बाहर निकलना है उसके लिए वीडियो को अंत तक देखना होगा। दोस्तों वीडियो के बीच-बीच में कुछ शावधानिया, कुछ गलतिया है आपकी जोकी आपको नहीं करना है और अंत में उपाय है दिल थाम कर बैठिये और वीडियो को अंत तक देखते रही है। भगबान भोले नात के जो भी सच्चे भक्त वीडियो को लाइक करके नीचे दिये गए कॉमेंट बाक्ष में जय सिव शंभू, जय भोले बंडारी लिखेगा। उनके एक जटके में शारे बिगडे काम बनने लगेंगे तो आप जरूर लिखेगा। आईए दोस्तों वीडियो के शुर्बात कर लेते हैं भगबान स्रीक्रिशन के एक अनमोल विचार सी। देखिए दोस्तों भगबान स्रीक्रिशन कहते हैं कि भरोशा खुद पर रखो तो ताकत वन जाती है और दुश्रों पर रखो तो कमजोरी वन जाती है। रास्ती हमेशा पैरों के नीचे से ही होती है। इसलिए समस्या कोई भी हो वो इनसान से बड़ा नहीं हो शक्ता। और इनसान के सबसे बड़ी कमजोरी यहा है कि वो तुरंत हार मान लेती हैं। जबकि हमें ऐसा नहीं करना है। बात अगर आपको शमज आई हो और भगवान स्री क्रिशन के इन अनमुल विशारों से अगर आप शेहमत हैं तो एक लाइक अवर्शे करें और कमेंट बाक्ष में लिख दें। राधे राधे जैस्री क्रिशना। चरी दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आने वाले अगले तीन दिन आपके लिए किस तरह शवैतित होने वाला है और क्या-क्या शावधनिया रखनी होगी। दोस्तों यह शमय कुछ लोग जलन की भावनाशी आपकी आलूसना कर सकती हैं। विप्रित परिस्तितियों को धैरी और शांती से काम करें। अगर भूमी सम्मंधित कोई गति वीधी चल रही है तो पेपर सम्मंधित का दिवाही बहुत ध्यान से करें। अगर कहीं जास प अगर कोई समस्या हो तो आपको तुरंथ प्रतिक्रिया देनेश से बसना होगा और बात एक दूसरे से ज्यादा नहीं करना है। इसलिए वेस्तता बनाई रखना थोड़ा मुस्किर रहेगा। काम के साथ-साथ सम्मंधों को भी मजबुत रखने की जरूरत है। वहीं दोस्तों आपके लिजो समय होंगी आपके दिनचलिया के लिजो समय होंगी। देखिए वैतिगत समस्या आशकती है लेकिन आप घवराने की वजाए परस्थितियों का शमाधान ढूनने का प्रयाश करें और सफल भी रहेंगी। देखिए दोस्तों अगर समस्या है तुनका समाधान भी है। समस्या से भागना यानि कि दोस्तों दूसरी समस्याओं को निमंतरन करना नियुता देना। इसलिए दोस्तों साहे समस्या कैसी भी क्यों ना हो। डट कर सामना करेंगे तो समस्या अपनी आप दूर चला जाएगा और समाधान आपको मिलने देखिए दोस्तों परिवारिक सदस्य किसी उपलबधीशे घर में उत्सव का महौल अच्छा रहेगा। और दोस्तों ध्यान रखें कि अगर प्रियासरत कारियों में कोई ब्याबधान आशकता है तो इसकी वजह सी आपकी इकागरता में कमी होंगी। और दुश्रों के मा अमलों में बिन मांगे सलहा देना आपकी मनहानी का कारण बनेगा। इसलिए अपने काम शेही मतलब रखें। दूसरों पर जादा आपको इस समय रोकाटोकी नहीं करना है ये आपके लिए बहतर रहेगा। देखिए दोस्तों इस समय आवाजाही करना आपकी थोड़ा पर देशियों की जानकारी मिलेगी। घर के लिए इलेक्टोनिक बस्तू की खरिदारी शंभव है और टेक्निकल के शेतर से जुड़े युगा वर्ग को रिल्ट की कोई महत्पुन उपलब भी मिलेगी। लेकिन दोस्तों किसी भी नकरात्मग परिस्तिती से परिशान होने की विज़ाई उनका हल ढूनने की कोशिश करें और शसुराल पक्स के साथ संबंधों में खटाश नो आने दें इस बात का जरा ध्यान रखिएगा। वरना इसकी बज़ह से आपका दामपत्य जीवन भी प्रभावित हो शकता है एक दूसरे में दोरियां बन जकती हैं। लिए आपका सहयोग शक्रात्मक रहेगा। आसपडोस की समाजिक गती वीधियों में आपका वच्छ सब रहेगा। प्रापटी से सम्मंधित कोई भी काम हल निकलेगा। और नक्रात्मक लोगों से छलिये लोगों से दुर रहने का प्रयाश करें। नहीं तो आपके लिए और इस वजह से आपके महत्पूर काम अटक शक्ति हैं और आज किसी भी तरह की आवाजा ही ना करें। क्योंकि इसमें फाइदे की बजाए नुक्षान होने की ज़्यादा आशंकाएं बन रहे हैं। शितारे कहते ही हर तरह से नुक्षान ही नुक्षान होगा। इसलिए ज अगर आपकी व्यवशाय को लेकर बात करें तो यह समय मीडिया, आर्ट, कम्प्यूटर, आदिस से जुड़े व्यवशाय में लावदायक इस्ततिया बन रही हैं। लेकिन प्रति अस्परदाश अमंधित गतिवीधियों का शम्मान करना पड़ेगा। शरकारी से बारत लो भावनात्मक नजदिक्यां बढ़ेगी। वहीं दोस्तों अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो यह समय खान पान की लापरवाही से पेट सम्मंधित दिकती आएंगी जिससे स्वास्तिय आपका विगड़ सकता है और आपका स्वास्तिय खराब हो शकता है। स्वास्त निम्बू निचोड कर एक कप नमक और चार चोधाई शफेद सिरका डाल कर इस मिश्रन से पूरे घर और खिड़की को भी दरवाजी को भी साफ कर दे। यकीन मारी दोस्तों आपके घर को नेगेटिव एनरजी छुबी नहीं पाएंगी और आपके घर सकरात्म उर्जा हमे